कपास के भाव में बनी रहेगी तेजी। जी हां, विदेशों में फसल खराब होने से कपास के भाव पिछले साल के मुकाबले अभी करीब डेढ़ गुना ज्यादा हैं। पिछले साल अगस्त के अंत और सितंबर की शुरुआत में कपास के भाव पैंसठ सौ से सात हजार रुपये प्रति क्विंटल थे, लेकिन इस बार भाव अगस्त के अंत में पिचानवे सौ से लेकर दस हजार रुपये प्रति क्विंटल तक पहुंच गए हैं। कपास महंगी होने से रुई के भाव में भी तेजी देखने को मिली है। इस बार रुई के भाव पच्चीस हजार रुपये प्रति क्विंटल चल रहे हैं, जबकि पिछले साल ये सोलह हजार रुपये प्रति क्विंटल थे। इस बार सितंबर में अतिवृष्टि नहीं हुई तो जिले सहित देश में कपास की फसल अच्छी होने की संभावना है। बाजार जानकारों का कहना है कि इसके बावजूद भी कपास के भाव में तेजी रहेगी, क्योंकि किसानों को इसका फायदा मिलेगा। इसका कारण है अमेरिका, चीन और ब्राजील सहित कुछ देशों में कपास की फसल पर तेज गर्मी का असर पड़ने से फसल खराब हो गई है। इस कारण कपास की मांग अधिक होने से इसके भाव तेज रहने की संभावना जताई जा रही है। और दूसरा, इसका असर आमजन पर भी पड़ता दिखाई दे सकता है, क्योंकि धागा और सूती कपड़ा ज्यादा महंगा होने की उम्मीद है। भारत सहित अन्य देशों में कच्चे माल के रूप में कपास की मांग ज्यादा है। देश में औसतन इकसठ लाख अठासी हजार मीट्रिक टन कपास का उत्पादन होता है और इस बार अधिक बुआई के कारण कुछ ज्यादा कपास होने की संभावना है। यह तभी संभव है जब सितंबर में मौसम अनुकूल रहे। सितंबर में ज्यादा बारिश होने पर कपास की पैदावार पर असर पड़ेगा। देखा जाए तो इस बार कपास के भाव तेज है। हालांकि स्थानीय कपास अभी बाजार में नहीं आने लगी है। वहीं कर्नाटक, तमिलनाडु, उत्तरी राजस्थान, पंजाब की नई कपास बाजार में आने लगी है और वहां भाव तेज देखने को मिले हैं। जानकारों का कहना है कि इस सीजन में भाव कुछ नीचे आ सकते हैं, लेकिन ओवरऑल भाव पिछले साल से अधिक रहेंगे। वहीं कुछ व्यापारियों का ये भी कहना है कि कपास के भाव में तेजी इसलिए भी रहेगी क्योंकि इस साल मांग ज्यादा है और दूसरा मौसम अगर सितंबर में अनुकूल रहता है तो इस बार कपास की पैदावार अधिक होने की संभावना के बावजूद मांग बनी रहेगी। वहीं दूसरी तरफ कंपनियों के पास स्टॉक भी काफी कम बताया जा रहा है। इसके साथ ही अमेरिका, ब्राजील, चीन सहित अन्य देशों में कपास की फसल पर मौसम के कारण प्रभाव पड़ा है। इस साल करीब तीन सौ बीस लाख टन गांठ कपास होने की संभावना है। अन्य देशों में कपास का उत्पादन कम होने और कंपनियों के पास रुई और कपास नहीं होने से मांग ज्यादा रहने की उम्मीद है। पंजाब में कपास में कीड़े लगने के कारण भी उत्पादन कुछ प्रभावित होता दिखाई दिया है। ओवरऑल देखा जाए तो बाजार ये मानकर चल रहा है कि आगे चलकर कपास में तेजी बनी रह सकती है। Bureau report, Market Times T V.